योगी सरकार ने तीस सालों से लंबित पड़े जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के काम को रनवे पर ला दिया है, जिसके लिए स्टेट सपोर्ट एग्रीमेंट करार साइन कर लिया गया है। इस मौके पर yogi adityanath ने कहा कि पिछले तीस सालों से एयरपोर्ट को लेकर स्थान के चुनाव कार्य लंबित पड़ा था, लेकिन हमने तेजी से कार्य किया है। आप भी सुनिए क्या कहते हैं योगी।
नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जेवर के संबंध में कोविड नाइन्टीन के बावजूद जो प्रोग्रेस है यह काफ़ी संतोषजनक है और जिस प्रतिबद्धता के साथ राज्य सरकार, यमुना अथॉरिटी और इससे संबंधित सभी पक्षों ने अपने इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाया है, वह प्रदेश के अंदर एक नई कार्य संस्कृति को प्रदर्शित करता है। ये हमारे लिए एक उपलब्धि होगी। नए भारत के एक नए उत्तर प्रदेश के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए प्रदेश सरकार कैसा कार्य कर रही है उसका एक उदाहरण है नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जेवर। ये मामला पिछले तीस वर्षों से लंबित था। लोग निर्णय नहीं कर पा रहे थे कि एयरपोर्ट बनना कहाँ पे है। मार्च दो हज़ार सत्रह में प्रदेश के अंदर हमारी सरकार आई और हम लोगों ने उसी समय तय कर लिया था। हमारा निर्णय उस समय भी सही था और मैं आज भी इस बात को कहता हूं कि हमने जेवर में इंटरनेशनल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट के निर्माण का जो फैसला लिया था वह प्रदेश के हित में और देश के हित में लिया गया एक बहुत बड़ा निर्णय था, क्योंकि अगर हम लोग इस एयरपोर्ट को कई दूसरी जगह बनाने की बात करते तो हमारे सामने उसी प्रकार की दिक्कतें होती जो आज भी उन क्षेत्रों में हैं। आगरा में हमारा सिविल टर्मिनल अभी तक निर्माण कार्य प्रारंभ नहीं हो पा रहा है, लेकिन जेवर में हमने एक एक माइलस्टोन अचीव करते जा रहे हैं और ख़ासतौर पर पाँच दिसंबर दो हज़ार सत्रह को मंत्रिपरिषद में जेवर में नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के विकास का अनुमोदन हमने प्रदान किया था।
और इस इसके लिए हम लोगों ने एक पी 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 मोड में इसे आगे बढ़ाने की अपनी सहमति भी दी थी।